Welcome to my channel lecture notes and study tip. अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगी आपके साथ cartilage को, स्ट्रक्चर, cartilage के स्ट्रक्चर को और इसके फंक्शन को डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स को शेयर कीजिएगा अगर आपको मेरी वीडियोस इन्फॉर्मेटिव लगती हैं तो। स्टार्ट करते हैं टॉपिक। Cartilage की हम डेफिनेशन देखते हैं। Cartilage soft type of connective tissues होते हैं, bones hard type of connective tissue होते हैं और cartilage होते हैं वो soft type of connective tissues होते हैं और टाइप 2 कोलेजन फाइबर्स प्रेजेंट होते हैं। Form important part of the skeleton. Cartilage cells जो होते हैं उन्हें हम कहते हैं क्रोंडोसाइट्स। डिस्क्रिप्शन में हम देखते हैं कि initially human skeleton during embryonic stages made up cartilage but soon replaced by bones. A cartilage remain in adults found where flexible support needed between vertebrae. Means कि ह्यूमन Skeleton में जब एम्ब्रियोनिक स्टेजेस होती हैं तब cartilage बनता है, लेकिन वो आहिस्ता आहिस्ता बोन्स की में रिप्लेस हो जाता है। कुछ जगह पे cartilage रह जाता है, ऐसी जगहों पे जहाँ पे फ्लेक्सिबिलिटी ज़रूरत होती है, फ्लेक्सिबिलिटी के तौर पे सपोर्ट ज़रूरत होती है, वहाँ पे cartilage रह जाता है। जैसे कि हमारी वर्टिब्रीज में cartilage प्रेजेंट होता है। कंपोजिशन हम देखें, cartilage होती है वो कंसिस्ट करती है मैट्रिक्स पे, जो कि टाइप 2 कोलेजन फाइबर्स होती है और ये टफ और फ्लेक्सिबल बनाती है cartilage को, टाइप 2 कोलेजन फाइबर्स। डेफिनेशन में मैंने डिस्कस किया कि cartilage cells को कहते हैं क्रोंडोसाइट्स। यहाँ पे आप देख सकते हैं chondrocytes are the cells of cartilage that help to increase the diameter of cartilage. Cartilage does not contain blood vessels and chondrocytes are supplied by diffusion, that's why heals slowly. Chondrocytes ऐसे सेल्स होते हैं cartilage के जो कि हेल्प करती हैं डायमीटर को इंक्रीज करने में। Cartilage जो होते हैं उसमें ब्लड वेसल्स नहीं होता, लेकिन डिफ्यूजन का प्रोसेस होता है जो क्रोंडोसाइट्स करते हैं, परफॉर्म करते हैं। Perichondrium, cartilage matrix covered by a layer of collagen fibers called as perichondrium. मैंने डिस्कस किया था कि हर ऑर्गन ऐसे ऑर्गन्स होते हैं जिनके इर्द गिर्द कवरिंग लेयर होती है, प्रोटेक्टिव लेयर होती है। ऐसे ही cartilage की भी प्रोटेक्टिव लेयर होती है जिसे हम कहते हैं पेरिकॉर्डियम।
Structure of cartilage अगर हम देखें तो स्ट्रक्चर cartilage का कुछ इस तरह से होता है। ये जो आपको अंदर का पोर्शन नज़र आ रहा है, यहाँ पे ये मैट्रिक्स है। ये जो सेल्स हैं उन्हें हम क्रोंडोसाइट्स कहेंगे। ये cartilage के सेल्स हैं। Here you see that thread like structures which are present in this diagram, which are collagen fibers, and these collagen fibers are elastic fibers, and here surrounding which is covered by a layer of collagen fibers known as pericardium. Types देखते हैं cartilage की। Cartilage की तीन types होती हैं, Hylaine cartilage, Fabrous cartilage और Elastic cartilage. सबसे पहले डिस्कस करेंगे हम Hylaine cartilage को। Hylaine cartilage जो होते हैं वो smooth bluish type white tissues होते हैं और ये क्रोंडोसाइट्स होते हैं, इसमें क्रोंडोसाइट्स होते हैं वो स्मॉल ग्रुप्स में होते हैं, सेल नेस्ट में, और मैट्रिक्स जो होता है इसका वो सॉलिड होता है और स्मूथ होता है। एग्जाम्पल के तौर पे हम देखते हैं ट्रैकिया में जो cartilage प्रेजेंट होते हैं, लैरिंग्स में, ब्रोंकाई में और रिब्स की एंड पे जो cartilage प्रेजेंट होते हैं वो Hylaine cartilage होते हैं। और ये Hylaine cartilage होते हैं वो प्रोवाइड करते हैं फ्लेक्सिबिलिटी, सपोर्ट और स्मूथ सर्फेस। उसकी स्मूथ सरफेस होती है उसमें जॉइंट्स को मूवमेंट में हेल्प करते हैं। जैसे कि मैंने बताया कि ये कहाँ प्रेजेंट होते हैं, end of long bones that form joints, form the costal cartilage and form parts of larynx, trachea and bronchi. Fibrous cartilage अगर हम देखें, Fabrous cartilage क्या होता है? Fabrous cartilage dense masses होते हैं वाइट कोलेजन फाइबर्स के। Fabrous cartilage कोलेजन फाइबर से मिलकर बने होते हैं जो कि वाइट कलर के होते हैं। ये टफ होते हैं, स्लाइटली फ्लेक्सिबल होते हैं और सपोर्टिंग टिश्यूज होते हैं। ये प्रेजेंट होते हैं इंटरवर्टिब्रल डिस्क के तौर पे कि नी जॉइंट में और हिप जॉइंट में, शोल्डर जॉइंट में यहाँ पे ये प्रेजेंट होते हैं। हम कह सकते हैं between the bodies of vertebrae intervertebral disc में, between articulating surface of bones of knee joint as a semilunar joint. Then we discuss elastic cartilage. Elastic cartilage ऐसे cartilage होते हैं जो कि फ्लेक्सिबल होते हैं और येलो इलास्टिक फाइबर से मिलके बने होते हैं। Elastic cartilage fibres lying in solid matrix. ये प्रेजेंट होते हैं एपिग्लॉटिक्स में, एक्सटर्नल ईयर में और यूस्टेशियन ट्यूब्स में ये Elastic cartilage प्रेजेंट होते हैं। अगर हम फंक्शन देखें, मेन फंक्शन जो cartilage का है वो ये कि ये सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं, फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करते हैं, मूवमेंट में हेल्प करते हैं। Main function of cartilage is only this: flexibility, movement, support.
ये था cartilage जिसमें हमने डिस्कस किया, cartilage की डिस्क्रिप्शन देखी, cartilage composition देखी। composition में हमने देखा कि उसकी cartilage किससे बना है, कॉन्ड्रोसाइट, पेरिकार्डियम, कॉन्ड्रियम लेयर होती है। टाइप्स देखी cartilage की और लास्ट में हमने फंक्शन डिस्कस किया। उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Thank you so much for watching my video. अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you so much.